हेलो फ्रेंड्स, वेलकम. आज हम डिस्कस करेंगे, यहाँ पर एक एरर देख रहे हैं, failed attempt to log in your UHRS account is expire, और ये है क्लिक वर्कर वेंडर है, उसके ऊपर हम बात करते हैं। तो देखिए UHRS account expiration how to reactivate, आप कैसे रीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो इस तरह से एरर आता है आपको, find out how to easily reactivate. तो इस पूरे वीडियो में हम यही समझेंगे इसे कैसे रीएक्टिवेट किया जाएगा। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि आपका अकाउंट Expired क्यों हो जाता है। तो दो रीज़न है इसके, एक तो इनएक्टिविटी होती है, अगर आपकी इनएक्टिविटी है तो, और अगर Expired कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है तो उस केस में भी आपका Expired हो जाता है। सबसे पहले आपको रेस टिकट करना होगा, टिकट को रेस करना होगा आपको, और रेस करने से पहले आपको आपके UHRS का आउटलुक ईमेल आईडी पता होना चाहिए, CW में क्लिक वर्कर में रजिस्टर्ड ईमेल आईडी वो पता होना चाहिए, और क्लिक वर्कर का यूज़र नेम और उसका आईडी पता होना चाहिए। ठीक है, ये तीन चीज़ आपके पास पता है तो आप टिकट ईजिली रेस कर पाएंगे। उसके बाद आपको सेकंड स्टेप में फिल द ticket form को फिल करना होगा। वहाँ पर ध्यान देना, लाइव आईडी ज़रूर लिखिए जिससे आपको UHRS मिला हुआ है, जिससे कि वो इसे ईजिली आइडेंटिफिकेशन कर लें और उसे डीएक्टिवेट कर दें। उसके बाद सबमिट करना है थर्ड स्टेप में, और जैसे ही सबमिट हो जाता है उसके बाद आपको वेट करना होगा 24 टू 48 आवर्स। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक ड्रॉप कर दिया जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्या है पहला ऑप्शन है are you registered Clickworker, तो यहाँ पर आपको यस करना है। आपका यूज़र नेम क्या है वो यहाँ ऐड करना है। माई इश्यूज रिलेटेड टू, यहाँ पे देखिए कौन सा इशू है, तो हमारा जो सेकंड पॉइंट है वो लेना होगा आपको। फिर आपका सब्जेक्ट यहाँ ऐड करना है, वर्क आइटम नंबर ऑप्शनल है, इसे छोड़ दीजिएगा। ईमेल आईडी वो है जो आपका क्लिक वर्कर का वो लेना होगा। यहाँ आपका नाम ऐड करना है, आपका प्रॉब्लम क्या है, कहाँ पर मिल रहा है आपको, क्लिक वर्कर ऐप पर है या फिर वेब ब्राउज़र पे या दोनों पे, तो ये सेलेक्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखना है, अटैच फाइल पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर अटैचमेंट ऐड कर देना है। ठीक है, यहाँ पे जैसे आप अटैचमेंट ऐड कर देंगे जो भी इशू है आपका, उसके बाद आप इजीली फिर आपको यहाँ पर I am not a robot करके सबमिट करना है। ठीक है, तो काफ़ी ईजी तरीके से हो जाएगा। एक सैंपल मैं आपको दिखा देता हूँ सबमिट टिकट का। तो देखिए यहाँ पर हमारा ये है, हमने यहाँ पे एंट्री कर ली है। Are you registered Clickworker, yes करेंगे। यूज़र नेम में आपका यूज़र नेम कहाँ से लेना है उसके बारे में थोड़ा आपको बता देते हैं। देखिए आप यहाँ पर आइएगा, यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल्स में जैसे आएंगे तो यहाँ पर ये जो क्लिक वर्कर आईडी ऊपर दिख रहा है ना, इसको आपको कॉपी करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 डिजिट का जो क्लिक वर्कर आईडी है ये कॉपी करना है और आपको सीधे यहाँ पर आना है और उसमें फिल कर देना है। यहाँ पे देखिए, और फिर आपका ईमेल आईडी भी यहीं से मिलेगा आपको। ईमेल आईडी भी यहाँ से आप ले लीजिएगा। ये जो देख रहे हैं आप यहाँ से, ये जो ईमेल आईडी है आपको देना होगा जिससे कि यहाँ पर वो आपको कॉन्टैक्ट करेंगे क्लिक वर्कर। ठीक है, और उसके बाद में फिर आपको यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ आप लिख दीजिएगा UHRS Outlook account renewal request है, और dear Clickworker support, I am unable to work due to the expiration of my Outlook account. और यहाँ पर आपको आपका जो UHRS Outlook ID है वो यहाँ पर देना ज़रूरी है। Please help renew it, attach is a screenshot for the login error. जो भी एरर है वो यहाँ पर लिख दी गई है, मेंशन कर दिया है और एक फाइल अटैच कर दी है। हम यहाँ से फाइल अटैच कर देते हैं। देखिए ये वाला फाइल था आपका, इस फाइल को आप अटैच कर सकते हैं, तो हम इसे एक्सपायर्ड वाला अटैच कर देते हैं। और I am not a robot पे जाएंगे और फिर उसके बाद में सीधे आपको यहाँ पर देखिए ये कैप्चा है, select all the image with bridges, तो वो सिलेक्ट कर लीजिएगा जहाँ पर ब्रिज अवेलेबल है। यहाँ पर ब्रिज है, यहाँ पर ब्रिज है और इस ब्रिज को देख रहे हैं यहाँ पर भी है, और I think यहाँ से वेरीफाई कर दीजिएगा। यहाँ सबमिट करना है। जैसे आप सबमिट कर देंगे, सबमिट करने के बाद में आपको एक ईमेल आ जाएगा। देखिए your ticket has been created और आपके ईमेल पे वो टिकट आ जाएगा। ओके, तो इस तरह से आपको करना है। उसके बाद आपका अकाउंट रिन्यू हो जाएगा। काफ़ी सिंपल प्रोसेस है, I think आपको समझ में आया होगा किस तरह से आपको करना है। Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe and comment.